भारत की जमीन पर सत्ता हथियाने के मकसद से आए अंग्रेजों के सामने ना जाने कितने राज्यकर्ताओं और संस्थानों ने अपने घुटने तक टेक दिए थे, लेकिन वहीं भारतीय इतिहास में एक ऐसा राजा भी हुआ करता था जिसने अंग्रेजों की सत्ता की गुलामी नहीं की और अंग्रेजों को घास तक नहीं डालता था, बल्कि इस राजा ने अंग्रेजों को भी भीख मांगने के लिए मजबूर तक कर दिया था। आपको बता दें कि इस राजा का नाम श्रीमंत महाराज तुकोराव जी holkar द्वितीय था, जिसने अंग्रेजों को करोड़ों रुपए देकर उधार करके अपना कर्जदार बनाया था। इस राजा को उस समय भारत का मध्य राजा का महाराजा भी कहा जाता है। अंग्रेजों के रेलवे प्रकल्प के कारण जनता को होने वाला लाभ को भी ध्यान में रखते हुए महाराजा तुकोराव जी holkar ने अंग्रेजों को पहले चरण के लिए एक करोड़ रुपया उधार के रूप में दिया था। इस उधार की मदद से ही अंग्रेजों ने इंदौर के पास के तीन रेलवे स्टेशनों को जोड़ने का काम पूरा किया। महाराजा tukojirao holkar जी ने दिए हुए अपने करोड़ों रुपए के ऋण के माध्यम से सात साल के कालखंड में अंग्रेजों ने खंडवा इंदौर, इंदौर रतलाम, अजमेर और इंदौर देवास उज्जैन इन तीन रेलवे लाइनों का निर्माण किया। उनमें से खंडवा इंदौर लाइन को holkar स्टेट रेलवे के नाम से भी जाना जाता है। महाराजा tukojirao holkar ने एक सौ एक साल के लिए प्रति वर्ष चार दशमलव पाँच प्रतिशत के दर से ऋण की राशि अंग्रेजों को उपलब्ध करा दी, लेकिन राजा की दृष्टि यहीं तक सीमित नहीं रहती थी। एक तरफ कर्ज देते हुए जनता को होने वाला लाभ भी ध्यान में रखते हुए उन्होंने रेल मार्ग निर्माण के लिए अंग्रेजों को मुफ्त में जमीन भी दे दी और पहाड़ी इलाका होने के कारण बहुत ही मुश्किल परिश्रम से इन रास्तों पर रेल पटरियां बिछा दी गईं और रास्तों में आने वाली नर्मदा नदी पर भी बड़े पुल बांध दिए गए। इंदौर में टेस्टिंग के लिए लाया गया पहला भाप का इंजन हाथियों की मदद से खींचकर रेलवे पटरियों तक लाया गया। ये इसकी विशेषता है। ये घटना भारतीय इतिहास के लिए और भारतीय रेलवे के लिए अतिशय महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है और जिन अंग्रेजों के सामने न जाने कितने सारे निष्पाप बांधवों को लाचार होकर हाथ जोड़ने पड़े थे, उन्हीं अंग्रेजों ने एक भारतीय घराने के राजा के सामने पैसों के लिए अपने हाथ फैलाए थे। इससे ज्यादा गर्व की बात हमारे लिए और क्या हो सकती है। नेक्स्ट नाइन spiritual से विनीत राय की रिपोर्ट।